असलाम लेकुम बच्चों, उमीद करती हूँ आप सब खेरियत से होंगे आज हम पढ़ेंगे छोटी शकल को जब एक और हर्फ के साथ मिलाएं और उसके साथ एक और हर्फ मिलाएं तो एक निया लव्ज बन जाता है खेर की छोटी शकल को जब हम वाव से मिलाएं तो क्या बनता है? खोब खेवा खोब जब उसको हम शीन से मिलाएंगे तो बन जाएगा खुश खेवा खोब को जब हम दाल से मिलाएंगे तो बन जाएगा खुद खेवाफ होग जब हम बे से मिलाएंगे तो बन जाएगा खूब खेवाफ होग जब हम लाम से मिलाएंगे तो बन जाएगा खौल और जब हम इसको फे से मिलाएंगे तो बन जाएगा खौफ देखा बजो हमने इससे कितने जादा लब्स बनाए अब आप अपनी बुक खोलें सफ़ा नमबर 14 आपने ये अपना खुद भूवक करना है इसी तरह ये लफ्स भी दिये गए है रे, अलिफ, रा, जब इसको हम ते से मिलाएंगे तो बन जाएगा राद रे, अलिफ, रा, को जब हम जाल से मिलाएंगे तो बन जाएगा राज रे, अलिफ, रा, को जब हम गाफ से मिलाएंगे तो बन जाएगा राज इसको जब हम जीम से मिलाएंगे तो बन जाएगा राज रेले फ्रा को जब हम सीन से मिलाएंगे तो बन जाएगा रास आपने ये दोनों खुद करना है और मुझे पिक्चर सेंड करनी है उमीद करती हो आपको समझ आ गई होगी थेंक्यू